मानसून का प्रारूप और मौसम का अनुमान। मौसम का अनुमान लगाने के लिए और उनमें होने वाले परिवर्तनों के बारे में बताने के लिए अनेक प्रकार के प्रारूपों का इस्तेमाल किया जाता है। जलवायु में होने वाले वर्तमान परिवर्तनों के बारे में और उनमें होने वाले भौतिकी प्रतिक्रियाओं के बारे में संख्यात्मक प्रारूपों का इस्तेमाल होता है। मानसून के बारे में अनुमान लगाने के लिए अनेक प्रकार के प्रारूपों का इस्तेमाल होता है, जिसमें सिंडिकेट प्रारूप और संख्यात्मक प्रारूप का समावेश होता है। इसके लिए रडार यंत्रणा और उपग्रहीय तकनीक आवश्यक होती है, जिसके विकास पर आजकल काफी जोर दिया जाता है। सन 1877 के अकाल के पश्चात आईएमडी के संस्थापक एच एफ ब्लैनफोर्ड ने 1844 में हिमाचल में हुई हिमवृष्टि इस घटक को ध्यान में रखते हुए सर्वप्रथम इस प्रकार का अनुमान लगाया था। 1930 के दशक में आईएमडी के तत्कालीन संचालक सर गिब्स वॉकर ने विश्व भर के विभिन्न जलवायु विज्ञान के घटकों और स्थानिकीय मानसून का संबंध अधोरेखित किया तथा उन्हें उपलब्ध प्रेक्षणों तथा पुराने पठनों के आधार पर आने वाला मानसून कैसा होगा इसका अनुमान प्रतिपादित किया था। 1990 के दशक में डॉक्टर वसंत गोवारिकर के नेतृत्व में विश्व भर के मौसम संबंधी 16 घटकों पर आधारित मानसून का प्रारूप बनाया गया। सन 90 से 2000 तक ये प्रारूप उपयोग में लाया जाता था। हमने जलवायु में बहुत सारे बदलावों को होते देखा है और इसके साथ प्रदूषण में हुई बढ़ोतरी का भी अनुभव किया है। हम मानव द्वारा निर्मित कचरा इसका मुख्य कारण है। इसमें कचरे के बहुत सारे प्रकारों का समावेश है, जैसे घरेलू कचरा, कारखानों का कचरा, अलग-अलग कारखानों द्वारा निर्मित विविध रसायनों का कचरा, रेडियोधर्मी पदार्थ, स्फोटकों से तैयार होने वाला कचरा, बगीचों का कचरा, इलेक्ट्रॉनिक कचरा, जैव वैद्यकीय कचरा, शहर का कचरा, आणविक कचरा, खनिजों का कचरा इत्यादि। कचरे को हम दो प्रकार के कचरे में विभाजित कर सकते हैं, विघटनशील कचरा और अविघटनशील कचरा। खराब भोजन, फल, सब्जियां, राख, गोबर, पेड़ों के भाग इत्यादि सारे कचरे का सूक्ष्म जीवों द्वारा आसानी से विघटन होता है, लेकिन प्लास्टिक या धातुओं का विघटन नहीं हो पाता। ठोस कचरे को कम करना और कचरे का व्यवस्थापन करना ये समय की मांग और जरूरत है। मुंबई के उपनगरों में 26 जुलाई 2005 को पानी भर गया था। इसके पीछे मुख्य कारण कचरे का जमा होना यही था। कचरे के व्यवस्थापन के सात मुख्य तत्व होते हैं: पुनः उपयोग, उपयोग से इनकार, चक्रीकरण, पुनः विचार, कम उपयोग करना, संशोधन, नियमन, जनजागृति। ये सातों तत्व कचरे के व्यवस्थापन में बहुत उपयोगी सिद्ध होते हैं। मानवीय और प्राकृतिक कारणों से घटित आपदाओं के निवारण के लिए भी व्यवस्थापन की आवश्यकता होती है।
हम आपदाओं के कारण होने वाली जानो माल की हानि हमारे आसपास देख सकते हैं। आपदा प्रबंधन का अर्थ होता है सुनियोजित संगठनात्मक कृति एवं समन्वय द्वारा कार्रवाई करने की एकत्रित क्रिया। इसमें आपदाओं के कारण होने वाली हानि तथा खतरे को प्रतिबंधित करना, खतरे की व्याप्ति को कम करना, संकट के समय तत्काल कृति करना, आपदाओं के कारण हुई हानि और उसकी तीव्रता का अनुभव लगाना, बचाव और मदद कार्य करना तथा पुनर्वसन और पुनर्निर्माण का कार्य करना। आपदा के बाद जख्मी हुए लोगों को प्रथमोपचार देना यह सबसे महत्वपूर्ण काम होता है। अगर श्वसन बंद है तो श्वसन के लिए श्वसन मार्ग को खुला करना, इसके लिए विपदाग्रस्त को कृत्रिम श्वासोश्वास देना, रक्ताभिसरण को नियमित करना इत्यादि। आपदाग्रस्त व्यक्ति अगर जख्मी हो और उस जख्म से रक्तस्राव हो रहा हो तो उस जख्म पर निर्जंतुक आवरण रखकर अंगूठे या हथेली से पांच मिनट तक दाब दे। अस्थिभंग और कशेरुका पर आघात होने की स्थिति में टूटे हुए भाग का निस्संचालन करें। अगर कशेरुका पर आघात हुआ है तो ऐसे व्यक्ति को सख्त रुग्ण शिविका पर रखें। जलना या झुलसने की स्थिति में घाव को ठंडे पानी की धारा के नीचे रखें और फिर उस पर उपचार करें। आपदाग्रस्त व्यक्ति को अस्पताल में पहुंचने के लिए झूला पद्धति, पीठ पर लेना, मानवीय बैसाखी पद्धति, खींच कर या उठाकर ले जाना, चार हाथों की बैठक, दो हाथों की बैठक, स्ट्रेचर इत्यादि का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार हमने इस पाठ में जलवायु के बारे में, वातावरण के बारे में जाना। हमने ये भी जाना कि हम मानव हमारे वातावरण को किस प्रकार दूषित करते हैं। इसके साथ हमने ये भी देखा कि आपदा प्रबंधन किस प्रकार किया जाता है।